सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पे मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं KUMARI PRIYANKA आ गई हूँ कक्षा तीन की HINDI लेकर। बच्चों, आज हम सभी पाठ तीन के प्रश्नोत्तर करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं पेज नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है? तुम्हारी कल्पना से। इससे पहले के प्रश्न मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था, है ना? अब आगे के प्रश्नों को हम देखते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, चित्रों को देखकर बताओ कि अम्मा के साथ कौन-कौन रहता होगा। यानी बच्चों, आप लोगों को कहानी के अनुसार आपने जो कहानी में चित्र देखा था ना, उसके हिसाब से आपको बताना है कि उस बूढ़ी अम्मा के साथ कौन-कौन रहता होगा। तो बच्चों, आपने देखा था कि कहानी में दिए गए चित्रों के अनुसार बूढ़ी अम्मा के साथ आसमान, चिड़िया, बिल्ली रहते होंगे, है ना? तो कहानी में दिए गए चित्रों के अनुसार अम्मा के साथ आसमान, चिड़िया, बिल्ली रहते होंगे, ठीक है? तो इसको आप इस प्रकार से करेंगे। अगला प्रश्न है बच्चों, आसमान बार-बार अम्मा की कमर से क्यों टकराता था? तुम्हें क्या लगता है? याद होगा आपको कहानी में आसमान बार-बार आकर के अम्मा की कमर से टकरा जाता था, ठीक है? ऐसा वो क्यों करता था? क्योंकि आसमान को अम्मा को तंग करने में, तंग करना का मतलब क्या होता है बच्चों? परेशान करना, ठीक है? क्योंकि आसमान को अम्मा को तंग करने में, परेशान करने में बड़ा मज़ा आता था, है ना? इसीलिए आसमान बार-बार अम्मा की कमर से टकरा जाता था, है ना? आपको याद होगा कहानी में बार-बार वह आकर के अम्मा की कमर से टकराता था। तो इस प्रकार से बच्चों, आज आपने क्या-क्या सीखा? आज आपने सीखा कि चित्रों को देखकर बताओ कि अम्मा के साथ कौन-कौन रहता होगा, यानी चित्रों के हिसाब से अम्मा के साथ कौन-कौन रहता था। तो अम्मा के साथ आसमान, चिड़िया, बिल्ली रहते होंगे, है ना? तो हम इसको लिखेंगे कहानी में दिए गए चित्रों के अनुसार, ठीक है, यानी चित्रों के हिसाब से अम्मा के साथ आसमान, चिड़िया, बिल्ली रहते होंगे। आसमान बार-बार अम्मा की कमर से क्यों टकराता था? तुम्हें क्या लगता है बच्चों? आसमान को अम्मा को तंग करने में मज़ा आता था, इसीलिए आसमान बार-बार अम्मा की कमर से टकराता था। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में मैं फिर आऊँगी और बचे हुए प्रश्नों को करवाऊँगी। तब तक के लिए आज जो मैंने कराया है इसे ज़रूर याद कीजिएगा, कॉपी में लिखिएगा। ठीक है बच्चों, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you so much.